हेलो friend, welcome back to my cooking blog. तो फ्रेंड, त्योहारों में काफ़ी सारे वैरायटी की मिठाइयाँ बनाई जाती है, जैसे कि बालूशाही, गुलाब जामुन, अलग अलग तरीके के काफ़ी सारे मार्केट में मिलती है। तो आज हम घर पे ही बनाएंगे, बिल्कुल आटा से बनाएंगे। फ्रेंड, ये मैदा से बनने वाला मिठाई है जो मैं नो मैदा बना रही हूँ, यहाँ पर मैं आटा से बना रही हूँ। तो कोई सा भी आप मेजरी एक बर्तन ले लें, जिससे मैं एक कप ले ली हूँ। एक कप मैं गेहूँ का आटा ले ली हूँ। आपने नॉर्मल जो रोटी वाले होते हैं उसी हिस्से में वही आटा मैं ली हूँ। और दो चम्मच के जितना मैं सूजी ली हूँ, जिसे मैं बारीक पीस ली हूँ, थोड़ा सा मोटा था तो एक चुटकी मैं यहाँ पर खाने वाला सोडा ली हूँ, मीठा सोडा। इसको हम छान लेंगे, थोड़ा बहुत जो मोटा सूजी था वो निकल गया है। अब हम मोइन के लिए यहाँ पर तीन से चार चम्मच घी डाल देंगे। घी से काफ़ी क्रिस्पीपन से आएगा फ्रेंड। और मैं सूजी डाली हूँ इसलिए ताकि इसका क्रिस्पीपन से अच्छा सा है, नहीं लगे कि मैं ये आटा से बनाई हूँ। इसको अच्छी तरह से देखिए मिक्स कर दें, बिल्कुल मुट्ठी बनाया जा रहा है। अब हम आधा कप उसी कप से पानी ले लेंगे और इसको धीरे धीरे करके हम एक टाइट आटा गूंद लेंगे। आपको जिस तरह से कचौड़ी का आटा लगाते हैं टाइट, उसी तरह से आपको इस तरह से आटा लगा लेना है, रोटी की तरह नहीं लगाना है। इसको दस मिनट के लिए हम रेस्ट के लिए छोड़ देंगे ताकि अच्छी तरह से ये फूल जाए। यहाँ पर मैं स्टफिंग के लिए ड्राई फ्रूट ले ली हूँ कुछ, जिसमें मैं काजू और बादाम ली हूँ। इसको हमें अच्छी तरह से कटिंग कर लेनी है। और आपसे एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नहीं किया तो फेसबुक पेज पर अगर देख रहे होंगे तो पेज को फॉलो कर दीजिएगा और कमेंट्स करके जरूर बताइएगा आपकी मेरी रेसिपी कैसी लगी। यहाँ पर देखिए सारे ड्राई फ्रूट मैं कट कर ली हूँ। और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है फ्रेंड, आप सब मुझे हेल्प कीजिए, सपोर्ट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और शेयर जरूर करिए। यहाँ पर उसी कप से मैं आधा कप चीनी ले ली हूँ और चौथाई कप पानी ले ली हूँ, यानी कि जितना चीनी था उसका आधा मैं पानी ली हूँ। और इसको हमें डिजोल्व कर देना है, यानी कि चीनी को हमें घुलने तक पकाना है, ज़्यादा चाशनी वगैरह नहीं बनाना है। यहाँ दस मिनट आटा को भी हो गया था रेस्ट करते हुए, उसको हम एक बार फिर से मिक्स कर लिए हैं। और यहाँ पर मैं दो दो तीन इस तरह से तोड़ ली हूँ। और अब हम इस तरह से हाथ से थोड़ा सा चपटा कर देंगे। यहाँ पर देखिए चीनी भी घुलने लगा है। अब हम क्या करेंगे, इसमें कुछ कलर के लिए सैफरन मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। आप चाहे तो ऑरेंज फूड कलर भी डाल सकते हैं, इससे काफ़ी अच्छा प्यारा लुक लगता है और इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाता है। अब इसका जगह पर फूड कलर ऑरेंज थोड़ा सा डाल दीजिए, एक चुटकी नहीं है तो। एक साइड में मैं यहाँ पर कढ़ाई बैठा ली हूँ, एक चम्मच में घी डालूंगी और ड्राई फ्रूट जो कट करके रखी थी उसको हम थोड़ा सा घी में भून लेंगे। बहुत जल्दी भुना जाता है तो आप ज़्यादा तेज़ आंच पर नहीं भुनिएगा, लो फ्लेम करके ही भुनिएगा। तो यहाँ पर देखिए कितना अच्छी तरह से भुन जा गया है, बहुत अच्छी तरह से, बहुत ही थोड़े समय में। यहाँ पर मैं पेड़े के लिए खोया बनाई थी, घर के बनाया हुआ है, तो इसमें चीनी मिक्स है फ्रेंड। तो इसको मैं क्या करूँगी, सौ ग्राम का जितना मैं ले ली हूँ, मैं पहले ग्रेट करके देख रही थी, नहीं हुआ तो मैं हाथ से इसी तरह से तोड़ ली हूँ और ड्राई फ्रूट के साथ इसी तरह से मैं मिक्स कर लूँगी। कढ़ाई गर्म था तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया था, थोड़ा सा मेल्ट हो गया था, तो इसको हम बाउल में निकाल लिए हैं। अब हम यहाँ पर आ गए हैं, जो मैं आटा इस तरह से डो तोड़ कर रखी थी ना, उसको हम क्या करेंगे, एक डो उठाएंगे, इस तरह से मैं बेल लूँगी। तो आपको रोटी से तो हल्का मोटा रखना है, ज़्यादा पतला और ज़्यादा मोटा नहीं रखना है। यहाँ पर देखिए कितना मैं टाइट डो बनाई हूँ। टाइट आटा की वजह से ना साइड से देख रहा है फटा फटा से दिख रहा होगा। अब हम एक साइज बनाने के लिए यहाँ पर गिलास की हेल्प ले रहे हैं, गिलास से कट कर लेंगे। सारा मैं यहाँ पर कटिंग कर ली, यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा सा आटा बच गया था तो उसको मैं साइड में रखी हूँ, पराठा वगैरह में यूज कर लूँगी। और यहाँ पर मैं दो ली हूँ, ये पूड़ी उठा ली हूँ यहाँ पर।
यहाँ की चंद्रकला बनाने के लिए हमें दो चाहिए, एक चंद्रकला के लिए हल्का सा बेलन चला लिए, हल्का सा पतला मैं और इसको कर ली हूँ। और इसको बाकी जो बचा हुआ है इसको हम ढक देते हैं ताकि ये सूखे नहीं। और बीच में जो स्टफिंग बना करके रखे हैं ना, मावा और ये ड्राई फ्रूट का, उसको हम डाल देंगे और साइड से हम पानी लगा करके एक दूसरे पर चिपका लेंगे। यहाँ पर देखिए, अगर आपके पास मीठा मावा नहीं है जिसे मार्केट से आप ले रहे हैं फ्रेंड, तो आप उसमें थोड़ा सा पीसी हुई चीनी डाल दीजिए, तो तगार भूरा डाल दीजिए। यहाँ पर देखिए इस तरह से मैं पानी लगाने के बाद फिंगर के सहायता से चिपका ली हूँ। अच्छी तरह से आपको सील कर देना है। उसके बाद एक डिजाइन डालने के लिए साइड से मैं उठाऊंगी, इस तरह से चिपकाते जाएंगे सारा। इसी तरह से हमें करके तैयार कर लेना है। बहुत ही आसानी से होता है। अगर आपको ये डिजाइन नहीं आती है तो आप किसी भी कांटा फोक लेकर के ना हल्का सा आप इसको दबा दीजिए तो कांटा से भी बहुत अच्छा डिजाइन बन जाती है। यहाँ पर देखिए हल्का सा हम फिंगर से फिर से दबा देते हैं, बहुत अच्छा ये बन करके हमारा इस तरह से चंद्रकला बन करके तैयार हुआ है फ्रेंड। टेस्ट बिल्कुल गुजिया जैसा आएगा, लेकिन हाँ इसका थोड़ा शेप अलग होता है। यहाँ पर देखिए इस तरह से सारा हमें बना करके तैयार कर लेना है। आपको मैं यहाँ का वेदर थोड़ा सा दिखा देती हूँ किस तरह से यहाँ बेंगलोर में रहती है। हमेशा इसी तरह से आपको अभी नज़ारा देखने को मिलेगा, दिन रात इसी तरह से बारिश होती रहती है, उसकी वजह से बच्चों को भी स्कूल बंद हो जा रहा है। यहाँ पर देखिए सारा मैं बना ली हूँ, ये आटा से बनाई हूँ और थोड़ा सा बच गया था स्टफिंग तो मैं मैदा से बना ली थी, मैदा थोड़ा सा मैं लगा ली थी, एक पीस बच गया था ना तो मैं सिंगल पीस था तो इस तरह से गुजिया का शेप दे दी हूँ। यहाँ पर जिस कढ़ाई में ड्राई फ्रूट भूनी थी उसी में हम यहाँ पर घी डाल रहे हैं। तो मैं आज घी में बनाने वाले, काफ़ी टेस्टी बना था और बिल्कुल नहीं लगा कि आप ये आटा से बनाए हैं, आप आटा से बना सकते हैं, मैदा वाला आइटम नो मैदा आप कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लो फ्लेम पे ही बनाना है, घी को ज़्यादा गर्म नहीं करना है। घी रिफाइंड जिसमें आप फ्राई कर रहे हैं थोड़ा सा हल्का ही गर्म कीजिएगा, नहीं तो बबल्स आ जाती है। जिस तरह समोसा वगैरह हम फ्राई करते हैं ना हल्का गर्म तेल में, उसी तरह से आपको उलट पलट करके फ्राई कर लेना है। तो ये डूबने में थोड़ा सा दिक्कत हो रही थी क्योंकि मैंने घी यहाँ पर बहुत कम डाली थी। तो इसको मैं इस तरह से हिला डोला करके ऊपर तक ऑयल ले करके आ रही हूँ, दोनों साइड से मैं सेक ले रही हूँ। इसको उलट पलट करके मैं इसको सेक लूँगी। तो यहाँ पर देखिए बहुत अच्छी तरह से कलर आ गई है। और यहाँ पर चाशनी फ्रेंड, चाशनी मेल्ट हो गया था तो मैंने गैस को बंद कर दी थी और चाशनी को ज़्यादा मैं नहीं पकाई थी और थोड़ा ठंडा लग रहा था ना तो मैं हल्का सा फिर से गैस में जला ली थी। और चाशनी को भी आपको गर्म रखना है और कढ़ाई में से आपको गरम गरम में चंद्रकला डालना है, गरम चाशनी में ही बहुत अच्छी तरह से एग्जॉस्ट कर लेगा इसका चाशनी। और इसको एक मिनट के इसी तरह से छोड़ दीजिए, मैं यहाँ पर ढक दे रही हूँ और दूसरी बैच को मैं जब तक बना लेती हूँ। आपको फिर से एक बार याद दिला देती हूँ फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, लोगों में शेयर कीजिएगा, मुझे सपोर्ट कीजिए। यहाँ पर देखिए एक मिनट हो गया है, अब इसको हम हटा लेते हैं, चाशनी से निकाल लेते हैं अलग से प्लेट में। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से चाशनी पी लिया है, जितना इसको चाहिए उतना। तो इसको प्लेट में निकाल लेते हैं, सारा मैं इसी तरह से निकाल लेती हूँ। और दूसरी बैच को मैं इसी तरह से फ्राई करके उसमें डाल दूंगी डायरेक्ट। चाशनी भी गर्म आपका होना चाहिए और ये भी गर्म होना चाहिए, तभी ये अच्छा बनेगा। इसको भी हम चम्मच से इस तरह से उलट पलट करके दोनों साइड से चाशनी को जब्त करा देंगे। एक मिनट के लिए मैं यहाँ पर ढक दे रही हूँ। और बाकी बच गया है मैदा वाला, तो मैदा वाला भी सेम तरीके से हमें फ्राई कर लेना है, जिस तरह से आप आटा वाला किए हो उसी तरह से। देखिए मैं यहाँ पर दूसरी बैच के जो आटा वाला था उसको भी चाशनी से निकाल लेती हूँ, ताकि मैदा वाला जो बनाई हूँ उसको भी हम इसी में डालें। और आप विश्वास नहीं कीजिएगा फ्रेंड, बहुत टेस्टी बना था। आटा वाला भी नहीं लग रहा था कि आटा का है, थोड़ा सा ऊपर से मैं पिस्ता से गार्निशिंग करी। यहाँ पर देखिए आटा का हमारा चंद्रकला बन करके तैयार हुआ है और ये मैदा वाला भी हमारा बनने वाला ही है, तो इसको भी डायरेक्ट डाल देती हूँ इस चाशनी में। सेम तरीका से उसी तरीका से मैं यहाँ मैदा वाला भी बना ली थी, तो दोनों चंद्रकला बहुत यम्मी बना था फ्रेंड। तो आपको अगर मैदा नहीं पसंद है तो आप आटा से भी बना सकते हैं, जरूरी नहीं है कि मैदा वाला आइटम मैदा से ही बना सकते हैं, आटा से भी बन सकता है, बहुत क्रिस्पी बनेगा। आप इसको दो से तीन महीने के लिए स्टोर करके किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख दें, ख़राब नहीं होता है। आपको मैं आटा वाला एक पहले कट करके दिखाती हूँ। यहाँ पर देखिए प्लेट वाला जो था वो आटा वाला था और ये जो ट्रे में रखी है ये मैदा वाला है। तो आपको कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, आटा वाला और मैदा वाला? जो।